हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से pinnacle यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि आप जानते हैं, हमने measurement मापन जो है, एक जो Physics की unit है, ये पढ़ना चालू करा था। उसके आगे हम आज अगला टॉपिक लेकर आए हैं दोस्तों। मेरा नाम है विशाल मांडवी और बिना देरी करते हुए चलिए शुरू करते हैं। अब ये जो हमारा अगला टॉपिक है, इससे रिलेटेड बहुत ही कम कुछ चीज़ें जो हैं बची हुई है। यहाँ पर आज हमारा टॉपिक एंड होने वाला है। क्या है ये? महत्वपूर्ण मापन के उपकरण। ये जो उपकरण है, इंपॉर्टेंट measurement equipment, इससे रिलेटेड बार-बार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते रहे हैं और आते रहे हैं। हम कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा जो इक्विपमेंट है वो किस काम के लिए आ रहा है। तो जैसे कि यदि मैं यहाँ पर एग्जांपल लूँ, जैसे अल्टीमीटर, अमीटर और ऑडियोमीटर। अब ये तीनों जो साउंड करते हैं ये एक जैसा करते हैं, मतलब कि हम बोलने में, पढ़ने में ये लगभग लगभग एक दूसरे से मिले जुले से लगते हैं। जैसे अल्टीमीटर हुआ, अमीटर हुआ, ऑडियोमीटर हुआ, ऐसे ही यहाँ पर एरोमीटर, एनीमोमीटर और एक्सिलो, एक्सीलरोमीटर, ये सारे के सारे जो हैं ये एक जैसे कॉमन कॉमन से कुछ वर्ड हैं। इसीलिए आज हमने इस टॉपिक को यहाँ पर शामिल करा है कि हम जो हैं इसको अलग-अलग यहाँ पर समझ पाएँ। अब हमारा जो आज का पहला यंत्र है वो हम देखते हैं क्या है, अल्टीमीटर। अल्टीमीटर जो होता है दोस्तों, अल्टीमीटर, अल्टीमीटर किस काम में आता है? एयरप्लेन मतलब विमान की ऊंचाई को नापने के ये काम आता है। पर कौन सा विमान? उड़ते हुए विमान की ऊंचाई को ये यहाँ पर नापने के काम आता है। इसको नीचे से ही चालू करके आप ये चीज़ को देख सकते हैं कि विमान जो है ये कितनी ऊंचाई पर उड़ रहा है। अगला हम देखते हैं अमीटर। अमीटर जो होता है, अमीटर किसके काम आता है? अब आपको ये unit बहुत अच्छे से याद होगी। विद्युत धारा की unit क्या थी? एम्पियर। एम्पियर को ही मापने के लिए कौन सा मीटर बनाया गया है? यहाँ पर अमीटर बना लिया गया। इससे क्या नापा जाता है? विद्युत धारा की तीव्रता या इसकी पावर या इसकी शक्ति को माप लिया जाता है। आगे देखते हैं, तीसरा है ऑडियोमीटर। अब ऑडियो का मतलब क्या होता है? जो भी श्रव्य सामग्रियां होती है जिनको हम सुन सकते हैं, that is called क्या? ऑडियो। ठीक, तो ऑडियो मीटर जो होगा ये क्या नापेगा? ऑब्वियस सी बात है, ध्वनि की तीव्रता। तो I think कि आपको ये तीनों जो है अलग-अलग समझ में आए होंगे। अल्टीमीटर जो है वो किसके काम आता है? उड़ते हुए विमान की ऊंचाई को मापने के काम आता है। इसके बाद में अमीटर जो होता है ये किसके काम आता है? विद्युत धारा की तीव्रता के काम आता है। और ऑडियोमीटर जो है ये किस काम में आता है? ध्वनि की तीव्रता, ध्वनि की स्पीड को नापने, या आप उसको शक्ति भी बोल सकते हैं। यहाँ पर आप ध्वनि की शक्ति की वो कितना ही लाउड है इसको नापने के भी काम यहाँ पर आता है। अब हम देखते हैं एरोमीटर एनीमोमीटर और एक्सेलरोमीटर। क्या होता है ये? एक्सीलोमीटर, एनीमोमीटर और एरोमीटर। देखिए हवा को हम क्या बोलते हैं? एयर। तो एरोमीटर लाजमी सी बात है, क्या क्या नापेगा? वायु एवं गैस का भार नापेगा ये, ठीक है। ये एरोमीटर जो है ये क्या मापेगा? वायु और गैस का भार, वेट। आगे हम देखते हैं क्या है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर जो है ये क्या नापता है? वायु की गति को। जब आपने भार नाप लिया तो अब आप क्या नापेंगे? उसकी गति को भी नाप लेंगे। तो एनीमोमीटर जो होता है ये वायु की गति को नापता है। यहाँ पर बहुत अच्छे से ध्यान रखना दोस्तों, एरोमीटर और एनीमोमीटर दोनों अलग अलग है। एरोमीटर भार नापेगा और गति कौन नापेगा? यहाँ पर एनीमोमीटर। आगे देखते हैं हम एक्सेलरोमीटर। एक्सेलरोमीटर जो होता है यह आपके वाहन के अंदर एक्सीलेशन मतलब त्वरण के यहाँ पर ये काम आता है और ये वाहन की गति को नापता है। आपके सामने जो स्पीड का एक डायल यहाँ पर बना हुआ होता है, जब भी आप कोई भी वाहन चलाते हैं उस पर स्पीड लिखी हुई होती है और उसमें ऐसा करके भी लिखा हुआ होता है कि इकोनॉमिक स्पीड जो है वो 30 से 50 के बीच में होती है। इसको ज़्यादा अच्छे से ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं बैरोमीटर। बैरोमीटर जो होता है ये क्या होता है? वायुमंडलीय दाब को नापता है ये कि हवा जो है, वायुमंडल जो है उसका दाब कितना है। जैसे कि मान लीजिए फॉर एग्जांपल अभी गर्मी के दिन जो है ये चालू हो चुके हैं, तो गर्मी के दिनों में जो वायुमंडलीय दाब है ये कम हो जाता है क्योंकि हवाएं जो होती है ये सघन से क्या हो जाती हैं, विरल हो जाती है। वहीं ठंडियों के मौसम में क्या होता है कि हवा के अंदर जो है हवाएँ सघन हो जाती है, इसके कारण वायुमंडल का दाब जो है ये क्या होता है, अपने आप यहाँ पर इंक्रीज हो जाता है। अगला देखते हैं हम कैलोरीमीटर। कैलोरीमीटर जो है ऊष्मा की मात्रा को नापेगा। ऊष्मा की अपन ने unit पढ़ी थी, क्या थी? कैलोरी। कैलोरी में हम ऊष्मा को नापते हैं क्योंकि ये भी एक क्या है, ऊर्जा का प्रकार है। तो जितने भी टाइप के ऊर्जा के प्रकार होते हैं उनको सबको हम किस में नापते हैं, कैलोरी में नापते हैं, इसलिए कैलोरीमीटर। तो ऊर्जा की मात्रा को ये यहाँ पे बताता है। अब बहुत ही इंटरेस्टिंग सा हमारा नौवां जो है यंत्र, ये क्या है, वर्नियर कैलिपर्स। ये हमने बहुत सारे जो विज्ञान के स्टूडेंट रहे हैं, जो साइंस के स्टूडेंट रहे हैं, उन्होंने फिजिक्स के अंदर वर्नियर कैलिपर्स का प्रयोग जो है ये ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षाओं में करा है। तो ये जो वर्नियर कैलिपर्स जो होता है ये क्या होता है, हमेशा बेलन आकार की जो वस्तुएं होती हैं इनका व्यास की गहराई को नापता है ये, कि इनका जो व्यास है ये कितना गहरा है या कितना है, आप ये भी बोल सकते हैं। तो वर्नियर कैलिपर्स जो है ये हमेशा बेलन आकार की वस्तु है। यहाँ पर ज़रूरी क्या है कि ये बेलन जो है, ट्यूब जो है, ट्यूब के आकार की ये जो वस्तुएं जो है यहाँ पर होना ज़रूरी होता है। अगला हम देखते हैं अगला यंत्र कौन सा है। अब यहाँ पर फिर कॉमन तीन आ गए हैं, एक जो कि लगभग लगभग एक जैसे एक जैसे दिखते हैं यहाँ पर। सबसे पहले हम देखते हैं क्या, हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर जो होता है ये वस्तुओं का सापेक्षिक घनत्व नापने के काम आता है। आगे हम देखते हैं फिर क्या है, हाइड्रोफोन। हाइड्रोफोन के अंदर क्या चीज़ होती है, ये जो हाइड्रोफोन जो होता है, हाइड्रोफोन क्या करता है, जल के भीतर की जो ध्वनि होती है इसको ये नाप सकता है कि जल के भीतर जो भी ध्वनि आ रही है ये किस टाइप की ध्वनि है, या हम इसको उसके पानी के अंदर बोलने के लिए भी काम में ले सकते हैं। बाकायदा ये उसको ध्वनि को पूरा पूरा कैच कर सकता है कि जल के अंदर क्या जो है वो ध्वनि आ रही है। नॉर्मल हम देखते हैं नॉर्मली कि हमें पानी, जब हम पानी के अंदर होते हैं, यदि हम कहीं पर भी नदी में या आप स्विमिंग पूल के अंदर हैं तो आपको बाहर की जो आवाज़ें होती है ये सुनाई नहीं देती हैं। पर हाइड्रोफोन जो होता है ये क्या करता है, ये बाहर की आवाज़ों को भी हमें सुना देता है, पानी के अंदर भी ये आवाज़ों को सुन लेता है। आगे हम देखते हैं क्या है हाइग्रोमीटर। हाइग्रोमीटर जो है, हाइग्रोमीटर वायुमंडलीय आर्द्रता को नापने के काम में आता है कि वायुमंडल के अंदर कितनी ज़्यादा आर्द्रता है। अगला हम देखते हैं क्या लैक्टोमीटर, जैसा कि सभी को पता है ये किस काम आता है, दुग्ध की शुद्धता को नापने के काम आता है, ये मिल्क की प्योरिटी को नापने के काम आता है। अब इसका नाम लैक्टोमीटर ही क्यों रखा, क्योंकि दूध के अंदर एक टाइप का आप ये बोल सकते हैं एंजाइम होता है जिसका नाम क्या होता है, लैक्टोबैसिलस। तो ये जो लैक्टोस या लैक्टोबैसिलस जो एंजाइम होता है, यहाँ एक टाइप का प्रोटीन भी पाया जाता है, लैक्टोस जो होता है दूध के अंदर होता है, तो ये दूध की शुद्धता को मापने के काम में आता है। आगे हम देखते हैं रेन गेज। रेन गेज जो होता है ये जब भी आपने कई बार सुना होगा कि यहाँ पर इतने दशमलव इतने सेंटीमीटर वर्षा हुई, यहाँ पर इतने दशमलव इतने सेंटीमीटर वर्षा हुई, 5.2 वर्षा हुई, ऐसा करके आप कई बार न्यूज़ में सुनते रहते हैं। तो ये जो रेन गेज जो होता है इसी से क्या मापा जाता है, वर्षा की मात्रा को यहाँ पर नाप लिया जाता है। अगला हम देखते हैं स्क्रू गेज। जब आपने बर्नियर कैलिपर्स का प्रयोग करा होगा तब आपने एक चीज़ और देखी होगी क्या, स्क्रू गेज। इससे क्या करा जाता है, महीन तार जो होते हैं, पतले तार जो होते हैं, इनका व्यास यहाँ पर ज्ञात करा जाता है। अगला देखते हैं ओडोमीटर और ओम मीटर। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ओडोमीटर जो होता है ये ओडोमीटर आपके वाहन में सामने लगा हुआ होता है। आपके जो भी आप वाहन है, चाहे वो फोर व्हीलर हो चाहे वो टू व्हीलर हो, उसमें ये लगा हुआ होता है और जिससे आप पता लगाते हैं कि आप कुल मिलाकर कितनी दूरी यहाँ पर तय कर चुके हैं। पर ओम मीटर, ओम मीटर जो होता है, ओम ने एक लॉ दिया था जिसका नाम क्या था, ओम्स लॉ। और ओम्स लॉ के अंदर यहाँ पर जो मेन बात इसने करी थी ओम्स ने, वो क्या करी थी, प्रतिरोध की। तो यहाँ पर ये जो ओम मीटर होगा ये भी किसके काम आएगा, विद्युत के प्रतिरोध के काम यहाँ पर आएगा। तो दोस्तों अब हम यहाँ से, ये तो आपके इतने यंत्र थे, और अब हम यहाँ से आगे बढ़ते हैं।
आगे देखते हैं हम क्या है अब इससे कुछ रिलेटेड आपका ये जो measurement है, इससे जो कुछ कॉमन प्रश्न हैं जो बार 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 एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, ऐसे कुछ प्रश्न अपन यहाँ पर देखते हैं। ज़्यादा प्रश्न नहीं है, इसके जो आगे के जो प्रश्न हैं ये आपको बाद में एक साथ जब हमारे दो या तीन टॉपिक हो जाएंगे तब आपको एक पीडीएफ के रूप में हम दे देंगे। पर आज जो इससे रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न है वो हम देखते हैं, कुछ ही प्रश्न हैं। सबसे पहले क्या है, कार्य का मात्रक क्या होता है। बार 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 पूछ लिया जाता है, बहुत सारे एग्जाम पूछते रहते हैं कार्य का मात्रक क्या होता है। तो कार्य का मात्रक हमेशा क्या रहेगा, जूल रहेगा। अगला प्रश्न देखते हैं, शक्ति की इकाई। शक्ति की इकाई, पावर की इकाई क्या होती है, अश्व शक्ति, जिसको आप हॉर्स पावर भी बोलते हैं। जैसे कि आ, हम जब भी कोई भी मोटर लेने के लिए जाते हैं, आप कोई भी मोटर को यदि परचेस करने के लिए जाते हैं तो आप क्या बोलते हैं कि भैया एक हार्स पावर की मोटर दे दो, आधे हार्स पावर की मोटर दे दो या दो हार्स पावर की मोटर दे दो। तो ये मोटर की शक्ति की यहाँ पर बात हो रही है और इसी को क्या कहा जाता है, अश्व शक्ति या हॉर्स पावर। आगे हम देखते हैं आवेग का मात्रक क्या होता है दोस्तों। आवेग का मात्रक क्या होता है, इसकी यूनिट क्या होती है, न्यूटन सेकेंड। क्या होती है इसकी, न्यूटन सेकेंड। आगे हम देखते हैं कोणीय विस्थापन। ये कोणीय विस्थापन क्या चीज होती है, कोणीय विस्थापन जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं, रेडियन बोलते हैं दोस्तों। अगला हम देखते हैं एक पार्सेक। एक पार्सेक जो होता है ये क्या होता है, एक पार्सेक जो होता है इसके बराबर, ये जो पार्सेक जो होता है ये क्या होता है, दूरी की, आप ये बोल सकते हैं एक पार्सेक जो है ये दूरी की इकाई होती है, ये दूरी नापने के काम आती है पार्सेक। इसके बराबर क्या होता है, 3.26 प्रकाश वर्ष या लाइट ईयर। आप जानते हैं प्रकाश वर्ष क्या चीज़ होती है कि एक वर्ष के अंदर जितना प्रकाश जो है वो ट्रेवल कर लेता है धरती से सूर्य तक या सूर्य से धरती तक, तो इसी की ट्रेवल की जो दूरी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रकाश वर्ष। ऐसे ही 3.26 प्रकाश वर्ष मिलाकर क्या होते हैं, एक पार्सेक का यहाँ पर निर्माण होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात को हम क्या बोलेंगे। तो पदार्थ का संवेग और वेग का अनुपात क्या कहलाएगा, यहाँ पर मास कहलाएगा, यही क्या कहलाएगा, द्रव्यमान कहलाएगा। आज का हमारा आखिरी प्रश्न देखते हैं, पार्सेक क्या है। अभी मैंने आपको समझाया कि पार्सेक, एक पार्सेक बराबर क्या होता है, 3.26 प्रकाश वर्ष। ऐसे ही पार्सेक क्या होता है, दूरी की एक तरीके से इकाई है। तो आज का ये जो हमारा टॉपिक है जिसको हम पिछले तीन दिनों से पढ़ रहे हैं, measurement आकर यहाँ पर ख़त्म होता है। इसके बाद हम अगला टॉपिक जो है गति के नियम और गति मोशन जो है वो यहाँ पर चालू करेंगे। तो आप हमारे साथ बने रहिए। और हाँ दोस्तों, मैं फिर से आपसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपके जो भी डाउट्स हों, इवन वीडियो के अंदर आपको जो भी कमी भी लग रही हो तो आप उसको कमेंट बॉक्स में बिल्कुल लिखें। यदि हम तक इन्फॉर्मेशन नहीं पहुँचेगी तो हम बिल्कुल भी आपकी मदद यहाँ पर, हेल्प यहाँ पर नहीं कर पाएंगे। आप हमें बताइए कि टॉपिक जो हैं हमें कौन से टॉपिक यहाँ पर किस टॉपिक से रिलेटेड या किस एग्ज़ाम से रिलेटेड हमें यहाँ पर वीडियो बनाने चाहिए। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसे लाइक, शेयर और कमेंट, ज़्यादा से ज़्यादा इसे कमेंट ज़रूर करें दोस्तों। धन्यवाद।